Guys welcome to technical session so guys आज का हमारा टॉपिक है group by clause group by clause का यूज़ वहाँ किया जाता है जब हमको रोज शो करनी हो, किस तरह की रोज सेम टाइप की वैल्यूज़ को समरी रो में हमें शो करना है। यानी कि डिस्टिंक्ट टाइप की वैल्यूज़ को हमें समरी एज समरी दिखाना हो तो उस केस में हम group by clause का यूज़ करते हैं। इसके लिए हमें एग्रीगेट function का यूज़ करना पड़ता है, ठीक है? ऑलरेडी एग्रीगेट function का मैं वीडियो बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर किया है, आप वहाँ से इजीली देख सकते हैं, ठीक। जैसे एग्जांपल के लिए find the total salary of employee in each department. For an example आपके पास एक टेबल है एम्प्लॉय जिसमें सैलरी भी है और डिपार्टमेंट का भी कॉलम है, ठीक है। तो अब यहाँ पर रिक्वायरमेंट आ गई कि हर एक एम्प्लॉय का टोटल सैलरी बताए विद डिपार्टमेंट वाइज, यानी कि एचआर डिपार्टमेंट में कितनी सैलरी जा रही है, आईटी डिपार्टमेंट में कितनी सैलरी जा रही है, और भी अगर कोई डिपार्टमेंट है तो सारा डेटा शो कीजिए। यानी कि आपके पास जितने भी टेबल में नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स हैं तो उन सबको आप एज अ समरी दिखाना है और जो रिपीटेड वैल्यूज होंगी उनको एज अ समराइज करके यूजिंग एग्रीगेट function का यूज करके आपको शो करना है रिजल्ट, राइट। इसके लिए यूज करते हैं हम group by clause का। चलिए प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए देखिए यहाँ पर एक टेबल है, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारे पास क्वेश्चन था find total salary of employee in each department, right. तो सबसे ज़्यादा टोटल सैलरी के लिए हमको पता है, ये क्यूरी हम ऐसे ही लिखे रहने देते हैं, इसके नीचे हम अपनी क्यूरी लिख लेते हैं, ठीक। टोटल का हमें पता है कि टोटल के लिए हमें क्या करना पड़ता है, सम, जो कि हमने एग्रीगेट function में ऑलरेडी यूज़ किया हो, सम ऑफ सैलरी, ठीक। तो इसको हम अगर रन करें तो हमारा डेटा आ जाएगा। ये पहले वाले रिजल्ट है, ये सेकंड है, ठीक है। ये आ गया total salary of the employee. लेकिन उसके साथ दूसरी रिक्वायरमेंट क्या है, इन ईच डिपार्टमेंट, यानी हर एक डिपार्टमेंट का नाम भी चाहिए, हर एक डिपार्टमेंट वाइज सैलरी चाहिए, राइट। तो उसके बाद दूसरा हम कॉलम क्या यूज करेंगे अपना, डिपार्टमेंट, ठीक, डिपार्टमेंट, ठीक। अब एक बार इसको रन करके देखते हैं। देखिए अब ये नहीं चलेगा, रीजन क्योंकि आप एग्रीगेट function के साथ डायरेक्टली किसी कॉलम का यूज नहीं कर सकते, उसके लिए आपको ग्रुपिंग करनी पड़ेगी। तो उसके लिए आप लिखेंगे group by और फिर आप अपना जो भी आप कॉलम, जिस कॉलम के बिहाफ पे आप डेटा शो करना चाहते हो। अब एक बार रन कर लेते हैं इसको, चेक करते हैं। ये देखिए एचआर डिपार्टमेंट की टोटल सैलरी इतनी है, आईटी डिपार्टमेंट की टोटल सैलरी इतनी है और सेल्स डिपार्टमेंट की टोटल सैलरी इतनी है, ठीक है। कंपेयर करने के लिए आप दोनों क्यूरी एक साथ रन करा दीजिए, ठीक। और यहाँ पे बैठ के जैसे एचआर का दिखा रहा है one lakh five thousand, HR का जोड़ लेते हैं फिफ्टी थाउजेंड और एचआर का फिफ्टी फाइव, तो फिफ्टी प्लस फिफ्टी फाइव हो गया आपका one lakh five thousand, right. Same ऐसे आईटी का भी और सेल्स का भी।
क्लियर? तो इस तरह करके आप group by clause का यूज कर सकते हैं। अब इसमें अगर हमें कोई कंडीशन लगानी है तो हम कंडीशन भी लगा सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल यहाँ पर रिक्वायरमेंट आ गई कि आप टोटल सैलरी शो कीजिए डिपार्टमेंट वाइज, बट जो लोकेशन है वो आपका नोएडा होना चाहिए। तो यहाँ पे लगा देंगे वेयर और जो लोकेशन का जो भी कॉलम है सिटी, और हमने जो कंडीशन देनी है वो कंडीशन लगा देंगे। अब इस कंप्लीट क्यूरी को चलाएंगे, रन करा के देखते हैं। अब देखिए सिर्फ एचआर और आईटी आ रहे हैं, ठीक है, एडमिन सेल जो भी अदर डिपार्टमेंट वो नहीं आ रहे। क्यों? क्योंकि नोएडा वाली लोकेशन पे वो डिपार्टमेंट एग्जिस्ट नहीं करते। तो जैसे ही आप कंडीशन देंगे डेटा आपका क्या हो जाएगा, उस हिसाब से फिल्टर हो जाएगा। ऐसे ही अगर आपके पास रिक्वायरमेंट आए कि आप सम ऑफ सैलरी की जगह आप मुझे मैक्सिमम सैलरी बताइए, ठीक है, मैक्सिमम सैलरी डिपार्टमेंट वाइज और लोकेशन आपकी क्या है, नोएडा। तो अगर आप इसको रन कर दें तो हमारे पास मैक्सिमम सैलरी आ गई डिपार्टमेंट वाइज। यहाँ पे जो सैलरी का जो कॉलम है, जब भी आप एग्रीगेट फंक्शन यूज़ करते हैं तो वहाँ पर आपका वो ओरिजिनल कॉलम नहीं आता, उसके लिए आप एज लगा के और उस पर्टिकुलर कॉलम का जो भी नाम शो करना चाहते हैं, इसे एलियास बोलते हैं, जैसे मैंने टोटल सैलरी, टोटल सैलरी या सिर्फ सैलरी बोलना है तो सिर्फ सैलरी भी बोल सकते हैं, ठीक। अब एक बार रन करके देख लेते हैं, ये देखिए ये आ जाएगी आपकी सैलरी, ठीक है। सेम आप मिन लगाना चाहें मिन लगा सकते हैं, यानी कि मिनिमम सैलरी का बात हो जाएगी, ठीक है। और अगर आप एवरेज देखना चाहें तो एवरेज भी देख सकते हैं। गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए good night, bye, take care.